हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल BTEUP Study Point में स्वागत है। दोस्त, Biology से आज आपका न्यू लेसन स्टार्ट हुआ है, जो कि जंतु विज्ञान से आपका पोषण, यहाँ पे न्यूट्रिशन, जंतु विज्ञान आपका पार्ट है। इसमें आपको दो पार्ट थे, कौन-कौन से? पहला था दोस्त आपका जंतु विज्ञान, दूसरा आपका वनस्पति विज्ञान। जंतु विज्ञान का क्लासेस आपका स्टार्ट हो गया था। एक लेसन पिछले क्लासेस में हमने कंप्लीट भी किया है, क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल किंगडम, यानी कि जंतु जगत का वर्गीकरण। बहुत ही अच्छी तरीके से, बेहतरीन तरीके से हमने पूरे क्वेश्चन के साथ हमने कंप्लीट किया। आज आपका न्यू चैप्टर यहाँ पे स्टार्ट हुआ है, न्यूट्रिशन, पोषण। वेरी इंपॉर्टेंट लेसन है दोस्त, एक एक पॉइंट को क्लियर करते हुए चलिएगा। सबसे पहले दोस्त हम आपको बताएंगे, यहाँ पे सारे टॉपिक क्लियर करेंगे। एक छोटे से छोटे पॉइंट को आप लोग क्या करिएगा, नोट डाउन करते हुए ही चलिएगा, क्योंकि entrance exam में दोस्त इस पॉइंट से भी क्वेश्चन यहाँ पे बनते हैं। तो सारे पॉइंट आप लोगों को क्लियर रहेंगे तो आप entrance exam में कोई भी क्वेश्चन आए उसे आप आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। चलते हैं दोस्त, क्लासेस को स्टार्ट करते हैं। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा दोस्त, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि क्लासेस का इन्फॉर्मेशन और भी स्टूडेंट के पास पहुंच सके। तो दोस्त सबसे पहले हम जान लेते हैं यहाँ पे न्यूट्रिशन के बारे में, पोषण के बारे में। तो पोषण हमारा उन सभी क्रियाओं का कुल योग होता है जो कि भोजन के अंतर्ग्रहण, यानी कि भोजन करने के बाद पाचन, पचे हुए भोजन के अवशोषण और अपचित भोजन के बहिष्कार से संबंधित हम क्या करते हैं, पोषण में अध्ययन करते हैं। ये आपके टोटल मुख्यतः दो प्रकार का होता है। कैसा? पहला होता है दोस्त स्वपोषण, दूसरा होता है आपका परपोषण। अब स्वपोषण में क्या होता है दोस्त, यहाँ पे समझ लीजिए आप लोग इसको। तो सबसे पहला आपका आता है यहाँ पे स्वपोषण। तो स्वपोषण के अंतर्गत जीव अपना भोजन जो है वो स्वयं बनाते हैं। जैसे एग्जाम्पल की बात करें, सभी हरे पौधे, कुछ एक कोशिकीय जीव, जैसे बात करें एग्जाम्पल यूग्लिना, वालवॉक्स, ये सभी क्या हैं, ये अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। अब बात कर लेते हैं हम दोस्त दूसरा परपोषण की। तो हमारा जो परपोषण है इसमें जीव अपने भोजन हेतु अन्य जीवों पर निर्भर रहते हैं, जैसे परजीवी, मृतोपजीवी तथा कीटहारी पौधे। ये सभी क्या है आपके परपोषण के अंतर्गत आते हैं। यहाँ तक कि मानव भी आपका क्या है, एक परपोषी जीव है। ठीक है, इसे भी आप लोग नोट करते हुए ही चलिए। हम चलते हैं दोस्त यहाँ पे फर्स्ट टॉपिक पे, जो हमारा आज का टॉपिक है दोस्त। इसमें ढेर सारे वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंटों को कवर करेंगे आज के इस वीडियो में, और एक एक पॉइंट आप लोग नोट करते हुए ही चलिएगा। सबसे पहले दोस्त हम यहाँ पे जानेंगे फूड, भोजन हमारा आज पहला टॉपिक है। इसको ध्यानपूर्वक आप लोग समझ लीजिए, इसके अवयव क्या-क्या हैं, यानी कि कंपोनेंट्स ऑफ फूड के बारे में जानेंगे। फिर आपको कार्बोहाइड्रेट के बारे में जानते हैं, टाइप ऑफ कार्बोहाइड्रेट के बारे में जानते हैं। ठीक है, ढेर सारी चीज़ें इस वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे। सबसे पहले दोस्त भोजन के बारे में जान लेते हैं। फूड, फूड क्या होता है? फूड एक पोषक पदार्थ होता है जो कि किसी जीव द्वारा वृद्धि, कार्य, मरम्मत, जीवन क्रियाओं के संचालन हेतु ग्रहण किया जाता है। ठीक है, यह विभिन्न पदार्थों का मिश्रण होता है जिसका मात्रा और उसका अवयव भिन्न भिन्न हो सकता है। ठीक है, भोजन दोस्त आपको समझ में आ गया। नॉर्मल वे में बताऊं तो जो भी जीव ग्रहण करता है, जो अपने वृद्धि के लिए, विकास के लिए जो भी चीज़ें ग्रहण करता है भोजन, जिसमें हमारी ढेर सारी आपके कार्बोहाइड्रेट है, ठीक है, स्टार्च है, शर्करा है, सेल्यूलोज है, ये सभी आपके क्या हैं, उसमें जो भी ग्रहण करता है वो किसके लिए, वो आपके उसके विकास के लिए, उसके वृद्धि के लिए, उसके जीवन के संचालन हेतु वो क्या करता है, ग्रहण करता है। इसकी मात्रा उसमें क्या है, भिन्न भिन्न हो सकती है। अब हम जान लेते हैं दोस्तों कंपोनेंट्स ऑफ फूड के बारे में। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप नोट कर लीजिए कि आपके जो कंपोनेंट्स कौन कौन से होते हैं, यानी कि भोजन के अवयव कौन से कौन से हैं। ठीक है, तो भोजन के मुख्यतः सात अवयव होते हैं। कौन कौन से? पहला आपका फर्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट होता है कार्बोहाइड्रेट। अभी इसके बारे में बहुत ही डिटेल से आपको बताएंगे कि कार्बोहाइड्रेट क्या होता है। कार्बोहाइड्रेट है दोस्त पहला भोजन का अवयव, दूसरा है आपका वसा, तीसरा दोस्त यहाँ पे प्रोटीन है, चौथा आपका खनिज लवण है, पांचवा आपका यहाँ पे विटामिन है, छठा आपका जल है और सातवां आपका क्या है, मोटा चारा। ठीक है, तो ये आपके साथ क्या है, भोजन के अवयव हैं, कंपोनेंट्स ऑफ फूड है। अब हम बात कर लेते हैं, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा वो क्या होगा दोस्त, कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट के बारे में बहुत ही अच्छी तरीके से जानेंगे, ध्यानपूर्वक आप लोग इसको समझने की कोशिश करिएगा। ठीक है, एक एक पॉइंट दोस्त आप लोग समझिएगा, न समझ में आए दोस्त वीडियो को एक बार पूरा पढ़ने के बाद दोबारा से फिर से आप इसी को वीडियो को दो बार तीन बार देखिए ताकि आपको पॉइंट समझ में आ जाए। ठीक है, क्योंकि दोस्त ऐसे ही क्वेश्चन वहां पे भी आपको एंट्रेंस एग्जाम में पूछेंगे। ठीक है, पॉइंट से ही क्वेश्चन पूछेंगे, तो जितने मैं टॉपिक क्लियर करा रहा हूं उसको आप लोग बिल्कुल अच्छी तरीके से पढ़िए, नोट्स बनाइए, ताकि एंट्रेंस एग्जाम के समय आप इसका आसानी से रिवीजन कर सकते हैं। इसका पीडीएफ भी दोस्त मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करा दूंगा, आप टेलीग्राम हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, या अगर कोई भी स्टूडेंट को किसी भी प्रकार का समस्या है दोस्त, कोई क्वेरी हो तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पर भी मैसेज कर सकते हैं। मैं आपको व्हाट्सअप नंबर बता देता हूँ, 7393940557। इस व्हाट्सअप नंबर पे भी दोस्त आप मैसेज करके कोई भी आपका क्वेरी हो तो वहाँ पे दोस्त आप पूछ सकते हैं। आते हैं दोस्त हम अपने टॉपिक पे। हमारा टॉपिक है यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट। तो कार्बोहाइड्रेट आपका पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड अथवा क्या होते हैं, कीटोन होते हैं, जो कि कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से बने होते हैं। इसमें तीनों का अनुपात क्या होता है, एक संबंधे दो संबंधे एक का अनुपात होता है। किसमें? अब दोस्त entrance exam में कैसे आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जैसे आपको पूछ लिया कार्बोहाइड्रेट में जो आपका कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन का जो अनुपात है वो कितना होता है, तो उतना आपको अनुपात पता होना चाहिए, वन संबंधे दो संबंधे वन, ठीक है, रेशियो आपको पूछ लेता है entrance exam में। तो ऐसे ही आप लोग जब नोट करते हुए चलेंगे दोस्त तो आपको कहीं से भी क्वेश्चन आए आप उस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। इसलिए दोस्त यहाँ पे एक एक पॉइंट आप लोग नोट करते हुए चलिए। नेक्स्ट अगले टॉपिक पे यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट के बारे में जानते हैं। इसका जो सामान्य सूत्र होता है दोस्त आपका C N H two O N, ठीक है, ये क्या है हमारा कार्बोहाइड्रेट का सामान्य सूत्र है, जिसमें हमारा एन क्या है दोस्त, यहाँ पे नंबर एन क्या है वो आपका कार्बन परमाणुओं की संख्या क्या है दोस्त, कार्बन परमाणुओं की संख्या जो आपका यहाँ पे एन है। अगले दोस्त यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट है, कार्बोहाइड्रेट जो है वो हमारे शरीर हेतु ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। ये ऑक्सीकरण के पश्चात शरीर में ऊर्जा उत्पन्न करते हैं और एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट के ऑक्सीकरण से 17 किलो जूल अथवा चा-, 4.1 किलो कैलोरी ऊर्जा निकलती है। ठीक है, इसको नोट करिए दोस्त, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट का ऑक्सीकरण से हमें कितनी ऊर्जा मिलती है, 4.1 किलो कैलोरी ऊर्जा मिलती है। नोट कर लीजिए दोस्त, वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट ये भी आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो सारे चीजें आप लोग नोट करते हुए चलिए। हमारे भोजन की कुल ऊर्जा में से लगभग 60 टू 80% ऊर्जा जो है वो हमें किससे प्राप्त होती है, कार्बोहाइड्रेट से प्राप्त होती है। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट हमारे शरीर का लगभग क्या है, 1% भाग में पाया जाता है कार्बोहाइड्रेट। ठीक है, अब जान लेते हैं दोस्त यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट्स के प्रकार। ठीक है, टाइप्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स। तो शर्करा अणुओं के आधार पर बात करें तो इन्हें हम तीन वर्गों में बांटे हैं। ठीक है, तीन वर्गों में बांटा जा सकता है। कौन-कौन से हैं? पहला है आपका मोनोसैकेराइड्स। ठीक है, मोनोसैकेराइड्स के बारे में जानते हैं। ये आपका कार्बोहाइड्रेट का सबसे सरलतम रूप है। ये केवल एक शर्करा अणु के बने होते हैं। जो आपके मोनोसैकेराइड्स होते हैं ये केवल एक ही आपके शर्करा अणु के बने होते हैं। जैसे एग्जाम्पल की बात करें दोस्त यहाँ पे तो ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोस, ये सभी क्या है आपके मोनोसैकेराइड्स हैं। ठीक है, अगले हम कार्बन, अ, कार्बोहाइड्रेट के टाइप की बात करते हैं तो अगला जो टाइप है हमारा वो है डाइसैकेराइड्स। ठीक है, डाइसैकेराइड्स के बारे में जानते हैं दोस्त। ये आपका मोनोसैकेराइड्स की दो इकाइयों के बने होते हैं।
जैसे अगर बात करें सुक्रोज, जिसमें आपके क्या क्या आते हैं, चीनी, शहद, माल्टोस, लैक्टोस, ये आपके दूध शर्करा, ठीक है। अगले दोस्त हमारा तीसरा है वो है हमारा पॉलीसेकेराइड्स। तो पॉलीसेकेराइड्स में आपका बहुत से मोनोसेकेराइड्स इकाइयों की ग्लिकोसाइडिक बंध द्वारा जुड़ने से बनते हैं। जैसे अगर बात करें सेल्यूलोस, स्टार्च, स्टार्च किसमें पाया जाता है दोस्त, ये आपका आलू में पाया जाता है। ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन किसमें, जंतु यकृत में पाया जाता है। काइटिन, काइटिन कहाँ पे दोस्त, आर्थ्रोपोड्स के कवच में पाया जाता है। और हाइलुरोनिक अम्ल, ये आपका क्या है, पॉलीसेकेराइड्स के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। तो ये रहा दोस्त आपके टाइप्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स। नेक्स्ट हमारा जो अगला हमारा पॉइंट है वो है भोजन में कार्बोहाइड्रेट। तो वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी, भोजन में पाए जाने वाले कौन-कौन से कार्बोहाइड्रेट हैं इसके बारे में दोस्त हम जानेंगे। वेरी इंपॉर्टेंट है, इसलिए पॉइंट को नोट करते हुए ही चलिएगा। पहला दोस्त सेल्यूलोज के बारे में जानते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो सेल्यूलोज जो होता है दोस्त, यह पौधे की कोशिका भित्ति में पाई जाती है। कहाँ पे? पौधे की कोशिका भित्ति में पाई जाती है सेल्यूलोज। कपास एवं कागज शुद्ध सेल्यूलोज के बने होते हैं। यह एक ग्लूकोज का क्या एक बहुलक है। अगले पॉइंट पे बात करते हैं पशुओं। पशुओं में बात करें दोस्तों, यहाँ पे गाय, भैंस, बकरी, इसमें सेल्यूलोज का पाचन होता है, परंतु मनुष्य में सेल्यूलोज का पाचन नहीं होता है, ठीक है। अगला हम बात करते हैं शुगर की, शर्करा की बात करते हैं दोस्त यहाँ पे। तो यह आपका मीठा क्रिस्टलीय सफेद जल में घुलनशील पदार्थ होता है, जो कि आपका मुख्यतः किसमें, फल में पाया जाता है। ग्लूकोज शर्करा की अतिरिक्त मात्रा यकृत में ग्लाइकोजन के रूप में तथा शरीर में अन्य भागों में वसा के रूप में संग्रहित करती है। अगर वहां पे ग्लूकोज की अधिक मात्रा हो जाएगी तो यकृत की ग्लाइकोजन रुधिर में शर्करा का स्तर भी नियंत्रित करती है, ठीक है। यकृत की जो आपकी ग्लाइकोजन है वो क्या है, रुधिर में आपका शर्करा का स्तर जो है वो आपका क्या है, वहां पे नियंत्रित करती है। स्टार्च के बारे में भी जानते हैं दोस्त, यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। स्टार्च से रिलेटेड आपको क्वेश्चन हर बार एंट्रेंस एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। स्टार्च भी पूछा गया है दोस्त, इंसुलिन भी पूछा गया है और आपका यहाँ पे सेल्यूलोस भी पूछा गया है। इसलिए सभी पॉइंट को आप लोग बहुत ही अच्छी तरीके से क्लियर आउट करिए यहाँ पे। तो स्टार्च के बारे में जानते हैं यहाँ पे, पादप कोशिकाओं का एक संग्रहित पदार्थ होता है। रासायनिक रूप से यह एमाइलोज एवं एमाइलोप्टिन का मिश्रण होता है, जिसका अनुपात कितना होता है, वन रेशियो फोर का होता है, ठीक है। इसमें तनु एचसीएल द्वारा यह ग्लूकोज में अपघटित हो जाता है। कौन, स्टार्च आपका। लास्ट पॉइंट है दोस्त आपका इंसुलिन, इसको भी आप लोग जान लीजिए। इंसुलिन है कुछ पौधों की जड़ों व कंदों में पाए जाने वाले वह वे स्टार्च होते हैं जो कि फ्रक्टोस में जल अपघटित हो जाते हैं। ठीक है, ये आपके इंसुलिन हो गए। नेक्स्ट दोस्त, अगला हमारा जो टॉपिक है वो वेरी इंपॉर्टेंट है, कार्बोहाइड्रेट के स्रोत। ठीक है, यानी कि सोर्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में जान लेते हैं। ये आपका वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यानपूर्वक इसको समझिए दोस्त। इसके बाद जो हम आगे हमारा जो नेक्स्ट क्लासेस में आएगा, ये हमारा आज के इस वीडियो का लास्ट टॉपिक है। इसके बाद जो हमारा लेसन आएगा वो हमारा न्यूट्रिशन ही चलेगा। कंटिन्यू हम यहाँ पे biology chapter by chapter complete करते हुए चल रहे हैं। वन चैप्टर आपका physics, वन चैप्टर आपका Biology, केमिस्ट्री भी आपका बहुत ही जल्द यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। सोर्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में जानते हैं दोस्त। नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट होगा वो हमारा टॉपिक होगा वसा और वसीय अम्ल होगा, प्रोटीन होगा, खनिज लवण होगा और ढेर सारे आपके खनिज लवण के कार्य स्रोत और उससे उत्पन्न होने वाले रोग के बारे में हम आगे के वीडियो में जानेंगे। दोस्त कार्बोहाइड्रेट्स का जो आपका स्रोत होता है, इसके मुख्य स्रोत आपके आलू, फल, फल में कौन-कौन से, केला, आम। अनाज की बात करें तो अनाज में आपका कौन-कौन सा, चावल, गेहूं, मक्का। शर्करा में बात करें तो शहद, गन्ना, चुकंदर, जैम, रोटी, दूध, ये सभी क्या हैं आपके कार्बोहाइड्रेट के स्रोत हैं। कार्बोहाइड्रेट्स की अत्यधिक मात्रा लेने से पाचन तंत्र संबंधित रोग उत्पन्न हो जाता है और इसी कार्बोहाइड्रेट्स की अधिक मात्रा लेने से बच्चों और वयस्कों में मोटापा रोग से ग्रसित हो जाते हैं। तो आशा करते हैं दोस्त, आज मैंने जितने टॉपिक कराया आपको सारे बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया है। वीडियो दोस्त अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, साथ ही दोस्त वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करिएगा ताकि क्लासेस का इंफॉर्मेशन और भी स्टूडेंट के पास पहुंच सके। Thank you.